किसान भाईयो नमस्कार आज हम लोग खेत की कुछ ऐसी बनावट पर बातचीत करेंगे जहां से हम अच्छी आमदनी कर सकते हैं और हमको मेनद भी कम करनी होगी साथियो हम खेत में जो हमारी मेंड बंदी है इसको हम बफ़र जोन के रूप में सजाते हैं यदि हम एक एकर जमीन में खेत की चारो तरफ की बाउंडरी पर दो मीटर की जगे बफ़र जोन के लिए देते हैं तो इसमें चार से पांच फ़सलों को इस तरह परकार से लगाते हैं ताकि वो हमको लंबे समय में आमदनी दें इसमें हम मुखरूप से अभी आप देख रहे हैं कि मेरे सामने जहां में खड़ा हूँ यहां पर आपको एक लाइन केले की देख रही है और उसी के साथ साथ बकायन के पोदे हैं और उसी के साथ ने चारा घास है किसान भाईयों जिनके पास में पसू है और जिनको चारे की जरुत है या नहीं भी उनके पास पसू है और वो चारे को निकाल कर बेश सकते हैं बजार में तो हम एक एकड़ की बाउंडरी से यहां यदि चारा लगाते हैं तो लगभग चार सो कुंटल चारा निकाल सकते हैं ये जो बर्मा ड्रेक बकाइन का जो पौधा है ये आठ वर्स में लगभग लगभग धाई से तीन हजार रुपे का एक पौधा हो जाता है इसी परकार केला हमको हर वर्स दस से 20 किलो की आमदनी देता है हम केले की दो पौधों के बीच में सर्बगंधा और उसके सारा जो जगए बीच की बची हुई है उसमें सतावर जैसी चीजों को लगाते हैं बकाइन जो पौधे हैं इस पर हम कौश के पौधों को लगा सकते हैं तो इस परकार बफ़र जोन में चार से पांच चीजें हमारी बराबर चलती रहती हैं और ये हमारे खेत की सुरक्षा भी करता है सुरक्षा का मतलब है बाहर से जो कीड़े आते हैं वो चारा घास से रोख जाते हैं जमीन के सतय से यदि कोई चीज पानी के द्वारा खेत में जाती है उसको भी जड़ों के द्वारा रुकावट होती है और चूंके ये बफ़र जोन 30-40 फूट उंचाही तक भी जगे रहती है तो 30-40 फूट तक खेत के अंदर जाने वाली जतनी भी गंदगियां हैं अंचा लाक रुफिया इस बफ़र जो उनके द्वारा निकाल सकते हैं जो अभी हम पूरे जमीन के पूरे एक एकर जमीन से नहीं निकाल पा रहे हैं सर बहुत सारे किसान भाईयों के बरांतिया है कि इसका चाया पड़ेगी खेत की फ़सलों में तो ऐसा कुछ है इसमें हम लोगों पौधे इस परकार के चैन किये गया है जैसे बर्मन रेक है इसकी चाया पड़ती नहीं बकायन की चाया नहीं पड़ती चारा घास बार बार करती रहती है और जो केला है उसकी चाया भी नहीं पड़ती है तो ये सारी फ़सलों का चैन ही इस परकार से किया जाता है कि इसमें कोई भी चाया पड़ने का या दूसरी फ़सल को नुकसान की जगे नहीं किसान भाहियों खेत के अंदर जो दूसरा जगे वो है जहां पर हम एक वरसे जादे अबदी की फचलने लगाते हैं तो ऐसा होनी से हम गना अभी आप देखने के गना अलग है और इसके साथ साथ हल्दी लगी हुई है हल्दी में हमने पहले मक्का लगाई थी और इसके बाद में हल्दी के साथ अलसी लेंगे तो तीन फसलें यहां से और तीन फसलें गन्य के साथ जो कि गन्या जब लगाया सितंबर में गन्या यदि लगाते हैं तो गन्या के साथ में लहसुन और गन्य के साथ जो मेंड बन दिया है उस पर कोई भी कंद लेते हैं तो गन्य के साथ लहसुन और कंदवाली फसले ताकि गन्य को पूरी खुराक मिले और आमधनी भी मिले हम इसी एरिया में से गन्य का उत्पादन भी किसनों के एकड़ के बराबर ही निकालते हैं सर आप बहुत सारे किसान भाई यह सोचते हैं कि इसे उनकी इंकम कैसे बढ़ेगी आप उनको थोड़ा इसका गनित बता सकते हैं इसका अर्थ शास्तर कैसे रहेगा बिलकुल देखिए बहुत सुन्दर बात है कि गनित बताने का मतलब है कि हम पूरे पूरे पूधे को एक व उस यगे पर हमारी दूसरी फसने आ गई तो इसे कहते हैं उत्पादन की ववस्था जो प्रकृति में घनाकार है वो जब हम किसी चीव को पोरा विस्टार देंगे तो उसका उत्पादन जादे भी लेगा और जो सेज जगे बची होएगी वहां दूसरी फसने लेंगे जब ह अगर्ण को एक घंटा लगाते हैं तो उसे क्या है गन्य का घंट विगर जाता है और गन्य का उत्पादन उत्ना नहीं निकल पाता जितना निकलना चाहिए तो एक फसल में कभी भी सतही उत्पादन का घंटितियां आंकलन ठीक होता ही नहीं यदि आपको अर्थवे आपको प्रिक्रती के घंटाकार को समझना हो इसको बहुत सारे लोग मल्टी लेयर प्रडक्शन सिस्टम भी बूलते हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यावाद आपको